स्टूडेंट्स, हम डिस्कस करेंगे इंपॉर्टेंट न्यूज के बारे में। First news is regarding the Haryana का जो पॉलिटिकल डेवलपमेंट है उसके पर्सपेक्टिव से है। स्टूडेंट्स, हरियाणा का जो लेजिस्लेटिव असेंबली है वहाँ पे किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को जो कंप्लीट मेजोरिटी है वो नहीं है। कंप्लीट मेजोरिटी ना होने की वजह से वहाँ पे आपको जो अलायंस का जो गवर्नमेंट है वो देखने के लिए मिलता है। स्टूडेंट्स, अलायंस की गवर्नमेंट को सपोर्ट किया जाता था इंडिपेंडेंट जो एम एल एज है उनके द्वारा। आप देखिए कुछ कुछ इंडिपेंडेंट जो एम एल एज है उनके द्वारा जो सपोर्ट है उसको विड्रोवल किया गया है। प्रेजेंट समय में जो अपोजिशन का जो पॉलिटिकल पार्टीज है उनके द्वारा भी एक अलायंस है उसको क्रिएट करने का कोशिश किया गया है, जिससे कि उनके द्वारा जो गवर्नमेंट है उसको फॉर्म किया जा सके। स्टूडेंट्स, लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर में प्रेजेंट समय में जिनका गवर्नमेंट है उनके भी आप देखिए कि टू एम एल एज है, जिसके अंदर एक आपको जो फॉर्मर चीफ मिनिस्टर है वो भी देखने के लिए मिलेंगे। उनके द्वारा रिसेंटली अपना जो रेजिग्नेशन है उसको भी सबमिट किया गया था, क्योंकि उनको जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है उसका इलेक्शन है वो कंटेस्ट करना था। स्टूडेंट्स, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में आपको किसी भी तरीके का जो प्रोविजन है वो नहीं देखने के लिए मिलता है कि आपको किसी दूसरे इलेक्शन के अंदर पार्टिसिपेट करना है या कंटेस्ट करना है, तो उस दौरान में आपको अपना जो अर्लियर हाउस है उससे रेजिग्नेशन है उसको सबमिट करना होगा। इनके द्वारा जो रेजिग्नेशन जो सबमिट किया गया वो वॉलंटरी बेसिस पे किया गया है। तो स्टूडेंट्स, इस कंप्लीट डेवलपमेंट के रिगार्डिंग में जो हमारे UPSC के एग्जाम के पर्सपेक्टिव से जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है उसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। आप देखिएगा आपको लेजिस्लेटिव असेंबली के पर्सपेक्टिव से कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन है वो ज़रूर से पता होना चाहिए। इंडिया के अंदर में जो लेजिस्लेटिव असेंबलीज हैं स्टेट्स के अंदर में, वहाँ पे जो मैक्सिमम सीट्स हैं वो कितना होना चाहिए, क्या उसके रिगार्डिंग में कुछ प्रोविजन आपको देखने के लिए मिलता है। तो आप देखिए कि जो मैक्सिमम सीट्स हैं उनको 500 है वो डिसाइड किया गया है कि स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर में जो मैक्सिमम स्ट्रेंथ है वो 500 है वो हो सकता है। अगर हम बात करें स्टूडेंट्स मिनिमम स्ट्रेंथ के बारे में, तो आप देखिए कि किसी भी स्टेट का जो लेजिस्लेटिव असेंबली है वहाँ पे जो मिनिमम स्ट्रेंथ है वो 60 होना चाहिए। क्या हमारे यहाँ पे कुछ ऐसे भी स्टेट्स हैं जहाँ पे जो मिनिमम स्ट्रेंथ है वो 60 से भी आपको लेस है वो देखने के लिए मिलता है? तो स्टूडेंट्स आप देखिए कि जो गोवा स्टेट है, गोवा स्टेट है वहाँ पे जो आपको स्ट्रेंथ है वो लेस देन 60 आपको देखने के लिए मिलेगा। सिक्किम है वहाँ पे भी जो स्ट्रेंथ है वो आपको जो लेस देन 60 है वो देखने के लिए मिलता है। इसके अलावा स्टूडेंट्स मिजोरम है जहाँ पे जो आपको स्ट्रेंथ है वो 60 से जो कम है वो देखने के लिए मिलेगा। स्टूडेंट्स इसके अलावा एक यूनियन टेरिटरी है, वहाँ पे भी आप देखिए कि जो लेजिस्लेटिव असेंबली है उसको इस्टेब्लिश किया गया है, जिसके अंदर आपको जो पुडुचेरी है, पुडुचेरी के वहाँ पे जो स्ट्रेंथ है वो भी स्टूडेंट्स लेस देन द 60 है प्रेजेंट समय के अंदर में। तो स्टूडेंट्स ये तो स्ट्रेंथ के पर्सपेक्टिव से हुआ। आपको यहाँ पे इंडिपेंडेंट जो कैंडिडेट्स हैं उनके बारे में भी जानकारी होना चाहिए। स्टूडेंट्स इंडिपेंडेंट जो कैंडिडेट्स हैं उनके द्वारा किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन नहीं किया जा सकता है। अलायंस के दौरान में भी किसी पॉलिटिकल पार्टी को वो सपोर्ट तो कर सकते हैं बट ज्वाइन नहीं कर सकते।
अगर उनके द्वारा किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन किया जाएगा तो आप देखिए हमारा जो फिफ्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू में जो हमने टेंथ शेड्यूल के थ्रू जो एंटी डिफेक्शन लॉ को अप्लाई किया है तो वो उसका जो एप्लीकेशन है वो आपको देखने के लिए मिलेगा इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स के ऊपर में। बट अगर आप किसी पॉलिटिकल पार्टी से यहाँ पे कंटेस्ट करते हो, अगर आपको विक्ट्री मिलता है इलेक्शन के अंदर में, तो आप देखिए अगर आप किसी पॉलिटिकल पार्टी से हो, एकमात्र एमएलए हो लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर में, तो आपके द्वारा जो, जो गवर्नमेंट है वहाँ पे अलायंस का, तो उस गवर्नमेंट का जो आप पार्ट है वो बन सकते हो, सपोर्ट भी कर सकते हो। आपके द्वारा जो मेंबरशिप है उसको भी चेंज किया जा सकता है, किसी पॉलिटिकल पार्टी के अंदर जो मर्जर है वो भी कैरी आउट किया जा सकता है। तो ये इन्फॉर्मेशन था इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स के बारे में। यहाँ पे हमने जो रेजिग्नेशन है उसके पर्सपेक्टिव से डिस्कस किया। स्टूडेंट्स, आपको जो रेजिग्नेशन का जो प्रोसीजर है वो देखने के लिए मिलता है कि आपको जब रिजाइन करना है, जब आपके पास में डबल मेंबरशिप हो, आपका जो पॉलिटी का बुक है उसको आप रीड करना, उसके अंदर आपको डबल मेंबरशिप का जो कॉन्सेप्ट है वो देखने के लिए मिलता है। अगर कोई पर्सन है उसके द्वारा टू हाउसेज का जो मेंबर है वो बनता है, सपोज कीजिए यहाँ पे पार्लियामेंट के अंदर में जो आपको दो हाउस देखने के लिए मिलते हैं, लोकसभा है और राज्यसभा है, तो आप देखिए किसी भी पर्सन के द्वारा बोथ हाउसेज का जो मेंबर है वो बन जाता है, तो उस दौरान में उसको एक हाउस है उसको वेकेंट करना होता है। उसके रिगार्डिंग में भी आपको कुछ टाइम पीरियड है वो देखने के लिए मिलेगा कि फोर्टीन डेज के अंदर उसको जो डिसीजन है वो लेना होगा। अगर किसी पर्सन के द्वारा दो सीट्स है वहाँ पे इलेक्शन है उसको कंटेस्ट किया जाता है, तो आप देखिए कि दो सीट से अगर इलेक्शन को कंटेस्ट किया जाएगा तो एक सीट है उसको वेकेंट करना होगा, अदरवाइज उसके दो बोथ सीट है वो वेकेंट होगा। एक टाइम पीरियड उसके रिगार्डिंग में भी आपको देखने के लिए मिलेगा। इसके अलावा स्टूडेंट्स, कोई पर्सन यहाँ पे जो मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली का भी पार्ट है और आप देखिए कि उनके द्वारा मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का जो सीट है वो भी यहाँ पे इलेक्शन के अंदर में जो जीत लिया गया है उस सीट को इलेक्शन के अंदर वो विक्ट्री हुआ है, तो उनको उनके द्वारा भी किसी एक सीट है उसको वेकेंट किया जाएगा। इनके द्वारा वॉलेंट्री बेसिस पे अर्लियर फेज के अंदर ही अपना जो सीट है उसको वेकेंट कर दिया गया, रेजिग्नेशन को सबमिट किया गया था। तो ये कंप्लीट डेवलपमेंट है जिसके रिगार्डिंग में हमने यहाँ पे डिस्कस किया। स्टूडेंट्स, यहाँ पे जो पॉलिटिकल पार्टी है उसको फ्लोर टेस्ट के थ्रू जाना होगा लेजिस्लेटिव असेंबली के फ्लोर के ऊपर में, जब उनके द्वारा अपना जो मेजोरिटी है उसको प्रूव करना होगा। तो ये कंप्लीट डेवलपमेंट है जिसके बारे में हमने डिस्कस किया। Next is regarding the CBI के बारे में है, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन। इसके पर्सपेक्टिव से हमने काफ़ी बार डिस्कस किया है। आप देखिए कि जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है सीबीआई का उसको एक बार रीड करते हैं। Delhi special police establishment act है, वर्ल्ड वॉर सेकंड के समय में जब हमारा हम कॉलोनी हुआ करते थे तो ब्रिटिश अथॉरिटीज़ के द्वारा एक जो एक्ट है उसको पास किया गया था, Delhi special police establishment act. आप देखिए वर्ल्ड वॉर सेकंड के समय करप्शन के जो इश्यूज हैं वो सामने आए थे, तो उसी एक्ट के थ्रू में 1962 के समय एक संथानम कमेटी है वो बनता है। संथानम कमेटी के द्वारा सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन है उसके यहाँ पे इस्टेब्लिशमेंट के बारे में डिस्कस किया गया कि करप्शन के जो केसेज हैं उनको यहाँ पे इन्वेस्टिगेट करना हो और भी दूसरे जो इश्यूज हैं उसको इन्वेस्टिगेट करने के रिगार्डिंग में सीबीआई का जो आपको इस्टेब्लिशमेंट है वो आपको देखने के लिए मिलेगा संथानम कमेटी के रिकमेंडेशन के बाद में।
स्टूडेंट जो सीबीआई है, सीबीआई के द्वारा जब भी स्टेट गवर्नमेंट्स का जो ज्यूरिसडिक्शन के एरिया के अंदर इन्वेस्टिगेशन को कैरी आउट किया जाता है तो उसके रिगार्डिंग में आपको एक जो Delhi special police establishment act है उसका एक सेक्शन सिक्स ए है जिसके अंदर में आपको जनरल कंसेंट का जो प्रोविजन है वो देखने के लिए मिलता है। स्टेट गवर्नमेंट्स के द्वारा जो जनरल कंसेंट है उसको ग्रांट करने के बाद ही सीबीआई के द्वारा वहाँ पे इन्वेस्टिगेशन है उसको कैरी आउट किया जा सकता है। बट स्टूडेंट्स अगर हाई कोर्ट के द्वारा या सुप्रीम कोर्ट के द्वारा सीबीआई को जो ज्यूरिसडिक्शन है या सीबीआई को यहाँ पे डायरेक्शन इश्यू किया गया है कि आपके द्वारा इस केस के अंदर इंक्वायरी को कैरी आउट किया जाए, तो उस दौरान में आप देखिए कि जो जनरल कंसेंट है उसका रिक्वायरमेंट नहीं है। प्रेजेंट समय के अगर हम इस न्यूज़ के बारे में डिस्कस करें तो आर्टिकल 131, आर्टिकल 131 क्या है स्टूडेंट्स, हमारे सुप्रीम कोर्ट का ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन है। ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन डेट मीन्स कि आप किसी उस कन्फ्लिक्ट के रिगार्डिंग में कोई भी केस आपको देखने के लिए मिलेगा, आप डायरेक्टली जो सुप्रीम कोर्ट है उसके लिए वहां पे अप्रोच करोगे। ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन के बारे में हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के किस आर्टिकल के अंदर मेंशन किया गया है, आर्टिकल 131 के अंदर में। सुप्रीम कोर्ट का ये ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन है कि यहाँ पे सेंटर और स्टेट का कोई भी कन्फ्लिक्ट हो उसको रिजोल्व करना है, सेंटर और स्टेट का कोई भी कन्फ्लिक्ट हो उसको रिजोल्व करना है, स्टेट और स्टेट का भी अगर कोई कन्फ्लिक्ट है तो उसको भी रिजोल्व करना है ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन के ही थ्रू में। स्टूडेंट्स वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट के द्वारा ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन के थ्रू सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो पिटीशन है उसको फाइल किया गया। पिटीशन के अंदर उनके द्वारा बताया गया कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा जो डायरेक्शन है वो इश्यू किया जाता है सीबीआई को। यहाँ पे जो सेंट्रल गवर्नमेंट को जो रिप्रेजेंट करने वाले जो पर्सन है उनके द्वारा कहा गया है कि जो सीबीआई का जो एक्ट है Delhi special police establishment act, उसका जो सेक्शन 5 है उसके आज उसके अंदर में उसके ज्यूरिसडिक्शन के पर्सपेक्टिव से डिस्कस किया गया है, तो उसके बारे में यहाँ पे डिस्कस किया गया। अब आप देखिए कि हमने ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन के बारे में डिस्कस किया कि आप देखिए कि यहाँ पे ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन के अंदर में सीबीआई को डायरेक्टली जो रिप्रेजेंट है वो क्यों नहीं किया गया, सेंट्रल गवर्नमेंट को क्यों किया गया। तो स्टूडेंट्स ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन आपको सेंटर और स्टेट का देखने के लिए मिलेगा, स्टेट और स्टेट का देखने के लिए मिलता है। बट, अ, यहाँ पे आप देखिए कि जो सीबीआई है, जो सीबीआई है वो प्रेजेंट समय में कोई सेंटर का पार्ट नहीं है, वो एक एजेंसी है। तो ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन के अंडर में जो आपको सीबीआई एज ए इंस्टीट्यूशन है वो नहीं देखने के लिए मिलता है as a part of state के रूप से। इसी वजह से यहाँ पे जो सेंटर है उनके द्वारा अपना जो जवाब है वो दिया गया है इस पिटीशन के अंदर में। तो ये आपको इनको यहाँ पे इंफॉर्मेशन होना चाहिए कि जो हमारा ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन है सुप्रीम कोर्ट का आर्टिकल 131 के अंदर में, जिसके अंदर स्टेट का जो ज्यूरिसडिक्शन है उसके अंदर में आपको जो ये इंस्टीट्यूशन है सीबीआई वो नहीं देखने के लिए मिलेगा। सीबीआई के जो चेयरमैन है उनका जो अपॉइंटमेंट प्रोसेस है उसके रिगार्डिंग में हमने काफ़ी बार रीड किया है कि उसका एक सिलेक्शन कमेटी हुआ करता है, पीएम सर हैं, सीजीआई हैं, जो हमारे लोकसभा के अंदर में जो लीडर ऑफ अपोजिशन, अगर लीडर ऑफ अपोजिशन नहीं है तो लार्जेस्ट पार्टी के जो लीडर हैं उनके द्वारा बेसिकली इन थ्री पर्सन्स के द्वारा जो सीबीआई का जो हाईएस्ट जो पर्सन है, जो चेयरमैन है, उसको चूज किया जाएगा।
नेक्स्ट अगर हम डिस्कस करें स्टूडेंट्स प्रिजन सेक्टर के रिगार्डिंग में है, आप देखिए कि हमारे यहाँ पे 76% जो टोटल पर्सन्स प्रिजन के अंदर में हैं, जेल के अंदर हैं, वो लोग आपको अंडर ट्रायल सिचुएशन के अंदर देखने के लिए मिलते हैं। स्टूडेंट जो अंडर ट्रायल के अंदर में है, क्या उनको वोटिंग राइट है वो दिया गया है? आप सपोज कीजिए कोई पर्सन है वो जेल के अंदर बंद है किसी केस के रिगार्डिंग में, उनका केस है वो ट्रायल फेज के अंदर है, या आप देखिए कि ट्रायल है उनका स्टार्ट नहीं हुआ है, तो क्या उनको यहाँ पे लोकसभा इलेक्शन के दौरान में या स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली इलेक्शन के दौरान में वोटिंग का जो राइट है वो है या नहीं है, उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। Students representation of peoples act के बारे में आपको यहाँ पे जानकारी होनी चाहिए। रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट का एक सेक्शन है जिसके अंदर बताया गया है कि जो अंडर ट्रायल्स हैं, सेक्शन 62 का जो 5 क्लोज है उसके अंदर बताया गया है कि अगर आप प्रिजन के अंदर बंद हो, अंडर ट्रायल के फेज के अंदर हो, या आप देखिए कि आप यहाँ पे कन्विक्टेड हो, आपको जो वोटिंग राइट है वो नहीं दिया गया है। एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस के पर्सपेक्टिव से भी आपको देखने के लिए मिलता है, क्योंकि काफ़ी सारे जो पर्सनस हैं उनको अलग-अलग प्रिजन के अंदर में आप देखिए कि अरेस्ट किया गया है, उनको प्रिजन के अंदर में रखा गया है, तो एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस के पर्सपेक्टिव से भी उनका जो वोटिंग राइट है वो आपको नहीं देखने के लिए मिल सकता है, क्योंकि उनको अपना लोकल कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर अप्रोच करना होगा। लोकल कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर भी आप देखिए उनका जो बूथ है वहाँ पे उनको अप्रोच करना होगा। तो इसी के रिगार्डिंग में जो अंडर ट्रायल्स है उनके द्वारा बताया गया है कि आर्टिकल जो 14 है, जो यहाँ पे जो बेसिक बेसिक जो ह्यूमैनिटी के रिगार्डिंग के जो राइट्स हैं उनका ये बेसिकली वायलेशन के रूप से इसको देखा गया है। स्टूडेंट्स अगर हम बात करें इलेक्शन को कंटेस्ट करने के रिगार्डिंग में, तो आप देखिएगा अगर आप अंडर ट्रायल का फेज के अंदर हो, अगर आप अंडर ट्रायल का फेज के अंदर हो तो आपके द्वारा जो इलेक्शन है वो कंटेस्ट किया जा सकता है। अगर आपका जो कन्विक्शन है वो लेस देन द 2 ईयर का है, लेस देन द 2 ईयर का अगर आपका कन्विक्शन है तो आपके द्वारा जो इलेक्शन है उसको कंटेस्ट किया जा सकता है, बट आपका जो वोटिंग जो राइट है उसके रिगार्डिंग में एक ब्लैंकेट आपको देखने के लिए मिलेगा कि वोटिंग राइट का जो फैसिलिटी है वो अवेलेबल नहीं है। Last year students remote voting system है उसके बारे में भी इलेक्शन कमीशन के द्वारा डिस्कस किया गया था। हमारे जो माइग्रेंट वर्कर्स हैं उनके रिगार्डिंग में कि जो माइग्रेंट वर्कर्स हैं उनको वोटिंग के लिए अपना लोकल कॉन्स्टिट्यूएंसी है उसके लिए अप्रोच करना होता है। तो आप देखिए कि लास्ट ईयर जनवरी 2023 के समय में एक रिमोट वोटिंग मशीन है उसके बारे में डिस्कस किया गया। उसका मेन मोटिव यही था कि जो माइग्रेंट वर्कर्स हैं उनके द्वारा अपने लोकल एरिया के अंदर ही जहां पे वो वर्क के लिए गए हैं किसी भी एजुकेशन के पर्सपेक्टिव से या वर्क के पर्सपेक्टिव से जिनके द्वारा माइग्रेशन किया गया, तो उनके द्वारा अपने लोकल एरिया के अंदर ही जो बेसिकली वोटिंग है उसको कैरी आउट किया जा सके। स्टूडेंट्स महाराष्ट्र गवर्नमेंट के द्वारा कुछ सिटीज है उनका जो नेमिंग है वो चेंज किया गया था। आप देखिए औरंगाबाद का जो नाम है वो आपको छत्रपति संभाजी महाराज के नाम से देखने के लिए मिलता है। छत्रपति जो संभाजी नगर है वो आपको देखने के लिए मिलेगा।
ओस्मानाबाद के बारे में अगर हम डिस्कस करें तो उसको धाराशिव का जो नाम है वो दिया गया है। इसके अलावा आप देखें कि जो अहमदनगर है उसको भी जो अहिल्याबाई होलकर है उनके नेमिंग के ऊपर आपको देखने के लिए मिलता है। तो स्टूडेंट्स इस तरीके से कुछ सिटीज़ का जो नेमिंग है उसको चेंज किया गया था, तो उसी को बेसिकली हाई कोर्ट के द्वारा अपहोल्ड किया गया है एक पिटीशन के अंदर में, जो नेमिंग यहाँ पे चेंज किया गया महाराष्ट्र गवर्नमेंट के द्वारा। स्टूडेंट्स आपको अहमदनगर है, इन सभी के बारे में जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है कि वो सिटी किसके द्वारा इस्टेब्लिश किया गया, क्योंकि हो सकता है कि एग्जाम के अंदर में जो क्वेश्चन है इस तरीके से पूछ लिया जाए। अगर हम बात करें स्टूडेंट्स यहाँ पे होलकर डायनेस्टी की जो क्वीन है अहिल्याबाई होलकर, उनके पर्सपेक्टिव से, तो आप देखिए उनके द्वारा काफ़ी सारे जो टेम्पल्स हैं उनको रिस्टोर किया गया था। टेम्पल्स को जो रिस्टोरेशन का जो वर्क है वो आपको देखने के लिए मिलता है। गया के अंदर में जो बिहार के अंदर जो गया है वहाँ पे भी आपको एक विष्णुपद जो टेम्पल है वो देखने के लिए मिलेगा, जिसका जो रिस्टोरेशन है उनके द्वारा कैरी आउट किया गया। बनारस के अंदर में जो काशी विश्व काशी विश्वनाथ का जो टेम्पल है वहाँ पे भी आप देखिए कि उनके द्वारा टेम्पल का जो रिस्टोरेशन वर्क है उनको कैरी आउट किया गया था। हमारा जो गुजरात के अंदर में जो सोमनाथ का जो टेम्पल है, जो सोमनाथ का जो टेम्पल है, आप देखिए कि सोमनाथ के रिगार्डिंग में 2022 का जो प्रीलिम्स का पेपर है उसके अंदर एक क्वेश्चन पूछा गया था कि सोमनाथ का जो इनोग्रेशन किस तरीके से कैरी आउट किया गया, ज्योतिर्लिंग का वो पार्ट है या नहीं है, इस तरीके से एक क्वेश्चन है वो पूछ लिया गया था 2022 का जो प्रीलिम्स है उसके अंदर में। उस समय में जो सोमनाथ का जो टेम्पल है वो न्यूज़ के अंदर भी था। तो आप देखिए कि जो सोमनाथ का जो टेम्पल है उसको भी बेसिकली जो रिस्टोरेशन का जो वर्क है वो आपको अहिल्याबाई होलकर के थ्रू देखने के लिए मिलेगा, जो होलकर डायनेस्टी का क्वीन है। स्टूडेंट्स नेक्स्ट अगर हम डिस्कस करें, यहाँ पे आप देखिए कि हमारे जो रविंद्रनाथ टैगोर साहब हैं उनका जो बर्थ एनिवर्सरी है उसकी वजह से न्यूज़ के अंदर है। रविंद्रनाथ टैगोर के बारे में आपको कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन ज़रूर से होना चाहिए। स्टूडेंट्स इनके द्वारा बेसिकली एक इनके जो फादर हैं देवेंद्रनाथ टैगोर जी, उनके द्वारा बेसिकली एक आश्रम को सेटअप किया गया था। उसी आश्रम के वहाँ पे इनके द्वारा जो बीरभूम डिस्ट्रिक्ट है वेस्ट बंगाल के अंदर में, वहाँ पे आप देखिए कि इनके द्वारा जो एक सोसाइटी है, जो टाउनशिप है, उसको डेवलप किया गया, जिसको कि शांति निकेतन के नाम से जाना जाता है। जिसको किस नाम से जाना जाता है स्टूडेंट? शांति निकेतन। शांति निकेतन को रिसेंटली आप देखिए कि वर्ल्ड हेरिटेज जो कमेटी है उसके द्वारा as a important heritage site के रूप से रिकॉग्नाइज किया गया है, जो शांति निकेतन है बीरभूम डिस्ट्रिक्ट के अंदर में। रिसेंटली हमारे यहाँ पे दो साइट्स हैं जिनको रिकॉग्नाइज किया गया है वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी के द्वारा। होयसाल डायनेस्टी के जो टेम्पल्स हैं, होयसाला जो डायनेस्टी के जो टेम्पल्स हैं जो आपकी, जो कि आपको स्टार शेप के अंदर देखने के लिए मिलेंगे। और आप देखिए कि वेसारा स्कूल ऑफ जो टेम्पल आर्किटेक्चर है उसका ये पार्ट है। Vesara school of temple architecture किसका मिक्सअप है? Nagara school of temple architecture. और आप देखिए कि Dravidian school of temple architecture है उसका मिक्सर आपको देखने के लिए मिलेगा। स्टार शेप के अंदर जो टेम्पल्स हैं उनको भी वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी के द्वारा यूनेस्को साइट के रूप से रिकॉग्नाइज किया गया। यहाँ पे आप देखिए कि शांति निकेतन है जो जो शांति निकेतन है उसको भी बेसिकली यहाँ पे रिकॉग्नाइज किया गया है, जो कि रविंद्रनाथ टैगोर साहब के द्वारा उसको इस्टेब्लिश किया गया था। रविंद्रनाथ टैगोर जी का जो इम्पोर्टेंट कंट्रीब्यूशन है उसके बारे में अगर हम डिस्कस करें, हमारा जो नेशनल एंथम है, नेशनल एंथम का जो बेसिकली जो क्रिएशन है इन्हीं के द्वारा कैरी आउट किया गया। फर्स्ट टाइम जो नेशनल एंथम है किस कांग्रेस सेशन के अंदर में किस सेशन के अंदर में उसको यूज किया गया था, आप देखिए कि 1911 के समय में है। ओरिजिनली जो नेशनल एंथम है वो आपको बंगाली के अंदर देखने के लिए मिलता है। आप देखिए कि जो ओरिजिनल जो नेशनल एंथम है बंगाली से इनके द्वारा इंग्लिश के अंदर उसको ट्रांसलेट किया गया, उस जगह के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। आंध्र प्रदेश के अंदर एक जगह है मदानापल्ली, मादानापल्ली, मादानापल्ली। आप देखिए कि 2022 का 21 का जो प्रीलिम्स का पेपर है उसके अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया था कि ये जो प्लेस है वो किस वजह से न्यूज़ के अंदर में है। स्टूडेंट्स ये वो प्लेस आंध्र प्रदेश के अंदर में जहाँ पे रविंद्रनाथ टैगोर साहब के द्वारा बंगाली से इंग्लिश के अंदर में जो हमारा जो जनगणमन नेशनल एंथम है उसको ट्रांसलेट किया गया। स्टूडेंट जो बांग्लादेश का जो नेशनल एंथम है उनका भी जो क्रिएशन इन्हीं के थ्रू आपको देखने के लिए मिलता है रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा। 1913 के समय में फर्स्ट नॉन यूरोपियन पर्सन ये बनते हैं जिनको कि जो नोबल पी नोबल का जो प्राइज है वो लिटरेचर के सेक्टर के अंदर में इनका जो गीतांजलि का जो वर्क हुआ करता था, जो गीतांजलि का जो वर्क है, गीतांजलि का जो वर्क है उसके पर्सपेक्टिव से दिया गया था। आपसे ये क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि फर्स्ट इंडियन है जिनको नोबेल प्राइज दिया गया हो, तो लिटरेचर सेक्टर के अंदर जो नोबेल प्राइज है वो फर्स्ट टाइम आपको रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा देखने के लिए मिलता है। इन्होंने महात्मा गांधी जो एम के गांधी हैं उनको महात्मा का जो टाइटल है वो भी इन्हीं के थ्रू आपको देखने के लिए मिलेगा। स्टूडेंट्स ब्रिटिश अथॉरिटीज़ के द्वारा इनको जो नाइटहुड है वो भी दिया गया था। नाइटहुड को जो इनके द्वारा वापस से जो रिटर्न किया गया, जलियांवाला बाग का जो मैसेकरे है उसके बाद में इनके द्वारा वापस से जो रिटर्न है वो देखने के लिए मिलता है। तो स्टूडेंट्स ये कुल ये इन्फॉर्मेशन था रविंद्रनाथ टैगोर साहब के बारे में जो हमारे UPSC के एग्जाम के पर्सपेक्टिव से इम्पोर्टेंट था, उसके बारे में हमने यहाँ पे डिस्कस किया। आप देखिए कि शांति निकेतन के बारे में हमने यहाँ पे रीड किया है। जो 2023 का जो मेंस का पेपर हुआ था उसके अंदर एक क्वेश्चन पूछा गया था कि रविंद्रनाथ टैगोर का नेशनलिज्म के पर्सपेक्टिव से क्या कंट्रीब्यूशन है। नेशनलिज्म के रिगार्डिंग में आप देखिए कि नेशनल एंथम है और भी काफ़ी सारा इनका कंट्रीब्यूशन आपको देखने के लिए मिलेगा। इसके अलावा स्टूडेंट्स एजुकेशन के पर्सपेक्टिव से भी इनका जो कंट्रीब्यूशन है वो पूछा गया। तो जो शांति निकेतन 1901 के समय इनके द्वारा इस्टेब्लिश किया गया शांति निकेतन जो टाउनशिप है, आप देखिए कि उसी एरिया के अंदर में इनके द्वारा एक यूनिवर्सिटी है जिसको कि हम विश्व भारती यूनिवर्सिटी के नाम से जानते हैं, जिसको कि हम विश्व भारती जो यूनिवर्सिटी है उसके नाम से जानते हैं, जो 1923 के समय इनके द्वारा वहाँ पे सेटअप किया गया था। आप देखिए कि ये कल्ट ऑफ चरखा के बारे में आपने रीड किया होगा। Cult of charkha, cult of charkha इनके द्वारा बेसिकली एक ऐसे के अंदर में कुछ जो गांधीयन टेक्निक्स है उनका जो criticism है वो भी आपको देखने के लिए मिलता है रविंद्रनाथ टैगोर साहब के द्वारा। नेक्स्ट अगर हम डिस्कस करें स्टूडेंट्स इजराइल के बारे में है।
और ये जो कल्ट ऑफ चरखा के बारे में हमने डिस्कस किया स्टूडेंट्स, 2022 का जो प्रीलिम्स का पेपर है उसके अंदर एक स्टेटमेंट के अंदर ये क्वेश्चन है वो पूछा गया था। एक क्वेश्चन के अंदर जो स्टेटमेंट्स हुआ करते हैं जिसमें कल्ट ऑफ चरखा का जो मेंशन है वो आपको देखने के लिए मिलता है। इजराइल के बारे में है, इजराइल के द्वारा आप देखिए कि जो गाजा स्ट्रिप का जो सदर्न पार्ट है जिसको कि हम रफा बॉर्डर के नाम से जानते हैं, रफा बॉर्डर के वहाँ पे जो अटैक है वो कैरी आउट किया गया। हमास के द्वारा आप देखिए कि जो सीज फायर का जो प्रपोजल है उसको एक्सेप्ट करने के बाद में आपको जो इजराइल का जो अटैक है वो देखने के लिए मिलता है। तो उसी के रिगार्डिंग में डिस्कस किया गया है कि गाजा स्ट्रिप के अंदर में ऑलरेडी आप देखिए कि 34,000 जो पर्सनस हैं उनका डेथ हो चुका है। मोर देन द 1 लाख के आसपास जो पर्सनस हैं उनका डिस्प्लेसमेंट आपको देखने के लिए मिलता है। इसके अलावा आप देखिए कि जो 90% जो पॉपुलेशन है, जो कंप्लीटली जो 90% पॉपुलेशन है उसका भी डिस्प्लेसमेंट है। और रफा बॉर्डर के अंदर में जो अटैक किया गया है तो प्रेजेंट समय में इजराइल का जो कंप्लीट कंट्रोल है वो आपको इस गाजा स्ट्रिप के ऊपर देखने के लिए मिलेगा। इसका हर एक जो एंट्री पॉइंट है, एग्जिट पॉइंट है, उसके ऊपर आपको जो, जो प्रेजेंस है, जो कंट्रोल है वो आपको यहाँ पे इजराइल का देखने के लिए मिलता है। स्टूडेंट्स, इससे पहले जो रफा बॉर्डर का जो एरिया है वो यहाँ पे इजराइल का जो फोर्सेज है उनके द्वारा कंट्रोल नहीं किया जाता था। और इसी रफा बॉर्डर के थ्रू में आप देखिए कि जो ह्यूमैनिटेरियन एड है उसका सप्लाई आपको देखने के लिए मिलता है। तो अब प्रेजेंट समय में ऐसे भी कंसर्न्स को रेज किया गया है कि हो सकता है कि ह्यूमैनिटेरियन जो एड का जो सप्लाई है, जो वहाँ पे बेसिक नीड्स है वहाँ के लोगों का, उसका जो सप्लाई वर्ल्ड के डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ के द्वारा किया गया है तो उसके ऊपर भी जो इम्पैक्ट है वो देखने के लिए मिल सकता है। कॉन्स्टिट्यूशनल क्लैश के बारे में डिस्कस किया गया है। स्टूडेंट्स, आप देखिए कि रिसेंटली यहाँ पे जो प्रॉपर्टी ओनर्स हैं, प्रॉपर्टी ओनर्स का जो एसोसिएशन वर्सेज जो महाराष्ट्र स्टेट का आपको एक केस है वो देखने के लिए मिलता है सुप्रीम कोर्ट के अंदर में। सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक केस है किसके रिगार्डिंग में, प्रॉपर्टी ओनर्स हैं, प्रॉपर्टी जो ओनर्स हैं, property owners versus state of Maharashtra का एक केस है। सुप्रीम कोर्ट के द्वारा 9 जज का जो बेंच है उसको कॉन्स्टिट्यूट किया गया है। आप देखेंगे इससे पहले आपको एक 13 जज का जो बेंच है जो आपको देखने के लिए मिलता है, 13 जज का जो बेंच है। तो स्टूडेंट जो 13 जज का जो बेंच कॉन्स्टिट्यूट किया गया था वो केशवानंदा भारती केस के अंदर में है, जो अभी तक का सुप्रीम कोर्ट की हिस्ट्री के अंदर लार्जेस्ट जो बेंच है वो आपको देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे 9 जज का जो बेंच है वो किसके द्वारा कॉन्स्टिट्यूट, किसके रिगार्डिंग में कॉन्स्टिट्यूट किया गया है, हमारे जो डीपीएसपी का जो आर्टिकल 39 बी है उसके पर्सपेक्टिव से यहाँ पे डिस्कस किया गया है स्टूडेंट्स। तो यहाँ पे बेसिकली आप देखिए कि 39 बी का ये जो पेटिशन है उसके अंदर में 2 क्वेश्चन है उसको एग्जामिन करना है। सुप्रीम कोर्ट के द्वारा 2 क्वेश्चन है जिनको एग्जामिन करना है। एक तो यहाँ पे जो फंडामेंटल राइट है, फंडामेंटल राइट और डीपीएसपी का जो बैलेंस है उसके पर्सपेक्टिव से डिस्कस करना है स्टूडेंट्स। आप देखिए कि जो फंडामेंटल राइट है वो जस्टिसिएबल है, डीपीएसपी बेसिकली डायरेक्टिव प्रिंसिपल है। यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट को जो पॉलिसी का जो फ्रेमिंग करना है उस दौरान में इन जो प्रिंसिपल्स है उनको ध्यान के अंदर में रखना है।
इसके अलावा स्टूडेंट्स आप देखिए कि यहाँ पे जो डिस्कशन को करी, यहाँ पे जिस क्वेश्चन को एग्जामिन करना है सुप्रीम कोर्ट की इस बेंच के द्वारा, जो हमारा राइट टू इक्वलिटी है, जो फ्रीडम का जो राइट है, क्या उनको जो इम्यूनिटी है वो ग्रांट किया गया है या इम्यूनिटी का जो वायलेशन है, इम्यूनिटी यहाँ पे ग्रांट है वो नहीं देखने के लिए मिलता है आर्टिकल 39 बी के अंडर में, जिसके अंदर जो मटेरियल रिसोर्सेज है उसके डिस्ट्रीब्यूशन के पर्सपेक्टिव से यहाँ पे इस पिटीशन के अंदर देखने के लिए मिला। तो स्टूडेंट्स क्या इससे पहले अर्लियर फेज के अंदर में जो फंडामेंटल राइट और डीपीएसपी का जो क्लैश है वो आपको नहीं देखने के लिए मिला है? स्टूडेंट्स आपको कंटिन्यूअस जो क्लैश है वो देखने के लिए मिलता है एफआर एंड डीपीएसपी का। अगर हम बात करें अर्लियर केसेज के बारे में तो यहाँ पे जो ट्वेंटी फिफ्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट है 1971 का, उसके पर्सपेक्टिव से डिस्कस किया गया है। आप देखिए कि twenty first fifth constitution amendment act के थ्रू में भी यहाँ पे जो कन्फ्लिक्ट है वो देखने के लिए मिलता है। केशवानंदा भारती केस है 1973 का, उसके रिगार्डिंग में भी। मिनेरवा मिल्स केस है, उसके अंदर भी आपको जो कन्फ्लिक्ट है उसी को रिजोल्व किया गया, बैलेंस को इस्टेब्लिश किया गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा इन डिफरेंट डिफरेंट केसेस के अंदर में। यहाँ पे आपको आर्टिकल वन, आर्टिकल 31 सी है वो भी आपको देखने के लिए मिलता है, उसके रिगार्डिंग में भी कुछ प्रोविजंस हैं। तो बेसिकली यहाँ पे ये डिस्कस किया गया है कि जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के जो ये प्रोविजंस हैं, इनका जितना भी जो क्लैशेज हैं जिनको यहाँ पे सेटल करने का ज़रूरत है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, क्योंकि आप देखिए एफआर के बारे में जब भी हम डिस्कस करते हैं जो पार्ट थर्ड के अंदर है, जो जस्टिसेबल है आपके द्वारा supreme court and high court के अंदर अप्रोच किया जा सकता है उसके इम्प्लीमेंटेशन के रिगार्डिंग में, तो उसी का जो आर्टिकल जो 13 है वो इसका बेसिकली बताता है कि एफआर को यहाँ पे जो विड्रॉल है वो नहीं किया जा सकता है, इसका जो जस्टिफिकेशन है उसके रिगार्डिंग में डेफिनेशन आपको देखने के लिए मिलता है। बट आर्टिकल अगर हम डीपीएसपी के रिगार्डिंग में जो आर्टिकल 37 के रिगार्डिंग में डिस्कस करें तो आप देखिए कि वहाँ पे जो डिस्कस किया गया है कि इसका जो जस्टिफिके इसका इसके रिगार्डिंग में आप सुप्रीम कोर्ट के अंदर में इसका जो जस्टिफिकेशन है उसके रिगार्डिंग में supreme court and high court के अंदर जो अप्रोच है वो नहीं कर सकते हो। तो सुप्रीम कोर्ट के पास में एक चांस है कि यहाँ पे जो बैलेंस है एफआर और फंड डीपीएसपी का जो बैलेंस है उसको इस्टेब्लिश किया जाए, उसके रिगार्डिंग में एक जो कंप्लीट जजमेंट है उसको यहाँ पे पास किया जाए। ओनियन का जो एक्सपोर्ट है उसके रिगार्डिंग में यहाँ पे डिस्कस किया गया है। आप देखिए ओनियन का जो एक्सपोर्ट है उसको बैन कर दिया गया था रिसेंटली, ओनियन का जो एक्सपोर्ट है उसको अलाउ किया गया है। इनिशियल फेज के अंदर जो व्हाइट ओनियन है उसका एक्सपोर्ट अलाउ किया गया था, उसके बाद में आप देखिए कि रेड ओनियन है उसका एक्सपोर्ट अलाउ किया गया। गुजरात और महाराष्ट्र के जो फार्मर्स हैं उनको ये रिलीफ है वो प्रोवाइड करेगा, बट उसका भी कुछ लिमिटेशन आपको देखने के लिए मिलता है। कुछ लिमिटेशन है कि टोटल इतना एक्सपोर्ट हमको कैरी आउट करना है, कुछ ड्यूटीज भी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिली हैं एक्सपोर्ट के रिगार्डिंग में। Next is regarding the politics of performance के बारे में है। आप देखिए कि पॉलिटिक्स ऑफ परफॉर्मेंस के अंदर में हमारे जो 795 जो एमपीज आपको देखने के लिए मिलते हैं, 795 जो एमपीज का संख्या है इंडिया के अंदर में। अगर हम एमएलएज के पर्सपेक्टिव से डिस्कस करें तो आप देखिए कि 4123 के आसपास जो एमएलए हैं वो आपको देखने के लिए मिलेंगे हमारे कंप्लीट कंट्री के अंदर में। इसके अलावा स्टूडेंट 31.8 लाख आस के 31.8 लाख के आसपास पर्सन है जो आपको थर्ड टायर के अंदर में पंचायती राज इंस्टीट्यूशन है, अर्बन लोकल बॉडीज है उसके अंदर में उनका जो एसोसिएशन है वो देखने के लिए मिलता है। ये सभी लोग गवर्नेंस के पर्सपेक्टिव से वर्क किया करते हैं। स्टूडेंट्स यहाँ पे परफॉर्मेंस का जो पॉलिटिक्स है उसके रिगार्डिंग में डिस्कस किया गया है कि प्रेजेंट समय में जो हमारे यहाँ पे जो गवर्नेंस का जो सेक्टर है उसके अंदर चेंज देखने के लिए मिले हैं। जैसे कि आप देखिए कि काफ़ी सारे ऐसे एक्ट हैं जो यहाँ पे डाटा के रिगार्डिंग में हैं, डोमेन एक्सपर्ट यहाँ पे हमारे जो पॉलिटिशियंस हैं उनको होना चाहिए। स्टूडेंट्स यहाँ पे ही डिस्कस किया गया कि हमारे जो टोटल एमपीज़ हैं जिसमें 75 एमपीज़ आपको यहाँ पे जो ग्रेजुएट हैं वो देखने के लिए मिलते हैं। एमएलएज के पर्सपेक्टिव से अगर हम डिस्कस करें 64% जो एमएलएज हैं प्रेजेंट समय में हमारी कंट्री के अंदर में, उनके द्वारा जो ग्रेजुएशन का जो डिग्री है उसको यहाँ पे उनके पास में ग्रेजुएशन का डिग्री है। तो आप देखें कि यहाँ पे पॉलिटिक्स और परफॉर्मेंस के अंदर डिस्कस ये किया गया है कि डोमेन यहाँ पे चेंज हुआ है। डोमेन चेंज होने की वजह से जो पॉलिटिशियंस हैं उनको भी यहाँ पे डोमेन एक्सपर्ट होना चाहिए और डोमेन एक्सपर्ट के साथ में किस तरीके से बिहेवियर चेंज को कैरी आउट करना है सोसाइटी के अंदर में, किस तरीके से जो न्यू डोमेन्स हैं उनको यहाँ पे टैकल करना है उसके बारे में जानकारी होना चाहिए। पीआरएस के पर्सपेक्टिव से यहाँ पे डिस्कस किया गया है कि पीआरएस के द्वारा काफ़ी सारे पॉलिटिशियंस को जो सपोर्ट है वो प्रोवाइड किया जाता है। पीआरएस एक इंस्टीट्यूशन है, आप देखिए उनके द्वारा एमपी लैम्प का जो कॉन्सेप्ट है वो भी आपको देखने के लिए मिलेगा। नागालैंड के बारे में डिस्कस किया गया। आप देखिए कि जो नागालैंड है वो 1963 के समय में एज ए स्टेट के रूप से इसको रिकॉग्नाइज किया गया था। डॉक्टर फीजो हुआ करते थे, ग्रेटर नागालिंगम मूवमेंट वहाँ पे चला करता था। इसको एज ए कंप्लीट स्टेट है, यूनियन टेरिटरी इससे पहले ये नहीं हुआ करता था। डायरेक्टली स्टेटहुड का जो आपको जो स्टेटस है वो देखने के लिए मिलता है। स्टूडेंट्स उसी स्टेटहुड के रिगार्डिंग में आर्टिकल 130, आर्टिकल 371 ए है। आर्टिकल 371 ए के थ्रू में नागालैंड को स्पेशल जो पावर्स हैं, स्पेशल जो प्रोविजंस हैं वो आपको देखने के लिए मिलते हैं। प्रेजेंट समय के अंदर में जो पंचायती राज बॉडीज हैं, जो अर्बन लोकल बॉडीज हैं, वहाँ पे वुमेन्स को जो रिजर्वेशन है वो प्रोवाइड किया गया है। वुमेन्स को जो रिजर्वेशन है वो प्रोवाइड किया गया है। तो उसी के रिगार्डिंग में ये डिस्कस किया गया है कि 20 इयर्स लेट आपको जो नागालैंड के अंदर जो रिजर्वेशन का जो प्रोविजन है वो देखने के लिए मिलता है। जो आप देखिए कि काफ़ी सारे स्टेट्स के अंदर में 20 इयर्स बिफोर से ये जो प्रोविजन है उसका एग्जिस्टेंस आपको देखने के लिए मिलेगा। उत्तराखंड के अंदर में फॉरेस्ट फायर का जो इंसिडेंट है वो देखने के लिए मिला। इस समय में क्यों फॉरेस्ट फायर्स देखने के लिए मिलती हैं? आप देखिए, एक तो ड्राई सीजन का वक्त होना, ड्राई सीजन के साथ साथ आप देखिए कि फॉरेस्ट एरिया के अंदर में जो पेड़ों के जो पत्ते हैं वो गिरा करते हैं। हमारे यहाँ पे एक अडप्टेशन का जो प्रोसेस है वो आपको ये देखने के लिए मिलता है कि उनके द्वारा इस तरीके से इन्वायरमेंट में अपने आप को अडोप्ट किया जाता है कि उनके जो पेड़ से पत्ते अगर गिरते हैं तो उनके कम से कम जो वाटर का इवोपरेशन है वो देखने के लिए मिले समर के समय में। तो उसी रिगार्डिंग में आप देखिए कि फॉरेस्ट फायर का जो इंसिडेंट है वो सामने आया, तो उसके रिगार्डिंग में सुप्रीम कोर्ट के द्वारा उत्तराखंड से क्वेश्चन पूछा गया है, क्या रेन गॉड की वजह से, क्लाउड सीडिंग किस वजह से यहाँ पे फॉरेस्ट फायर का इंसिडेंट देखने के लिए मिला है। एग्जैक्ट आपको जो डाटाज है, आंसर्स है उनको बताना है, तो उसी के बारे में यहाँ पे डिस्कस किया गया है।
नेक्स्ट अगर हम बात करें स्टूडेंट्स इंटरनेशनल जो यहाँ पे एनर्जी एनालिटिकल एजेंसी है, इंटरनेशनल एनर्जी एनालिटिकल जो एजेंसी है उसके द्वारा एक रिपोर्ट के अंदर बताया गया कि सोलार का जो प्रोडक्शन है उसके अंदर में इंडिया का थर्ड लार्जेस्ट जो नंबर है वो देखने के लिए मिलता है। अर्लियर फेज के अंदर जापान हुआ करता था। इंस्टॉल कैपेसिटी के पर्सपेक्टिव से अगर हम डिस्कस करें तो सोलार सेक्टर के अंदर जो इंस्टॉल कैपेसिटी है उसके अंदर में इंडिया का जो रैंकिंग है वो आपको फिफ्थ नंबर के ऊपर देखने के लिए मिलता है। जनवरी के समय में हमारे पीएम सर के द्वारा जो रूफ टॉप जो सोलार का जो प्रोडक्शन है उसके बारे में भी डिस्कस किया गया था कि हाउसेज के अंदर में जो रूफ टॉप्स है वहाँ पे जो सोलार के जो पैनल्स है वो होने चाहिए। स्टूडेंट्स अफ्रीकन यूनियन के द्वारा, अफ्रीकन यूनियन आप देखिए कि पहले इसका जो नेम है ऑर्गेनाइजेशन ऑफ अफ्रीकन यूनिटी के रूप से हुआ करता था। 1999 के समय में इसको एज ए अफ्रीकन यूनियन के रूप से सेटअप किया गया। जी ट्वेंटी के अंदर रिसेंटली इसका जो मेंबरशिप है वो भी आपको देखने के लिए मिलता है जो समिट इंडिया के अंदर हुआ। अफ्रीकन यूनियन का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है? एडिस अबाबा नाम की जो जगह है इथोपिया के अंदर में, एडिस, एडिस अबाबा नाम की जो जगह है वहाँ पे इसका हेडक्वार्टर है। तो उनके द्वारा बेसिकली इजराइल के जो एक्टिविटीज है उसको कंडेम किया गया है, इजराइल की जो एक्टिविटी है उसको कंडेम किया गया है। इंडोनेशिया के अंदर जो टेम्परेचर है वो राइज हुआ है, हीट वेव का जो सिचुएशन है, टेम्परेचर राइज का जो सिचुएशन है वो देखने के लिए मिला। पाकिस्तान की जो अथॉरिटीज़ के द्वारा जो कहा गया था कि जो अटैक है जिसके अंदर तालिबान का रोल है, तालिबान के द्वारा उसको डिनाई किया गया है कि उनका कोई भी रोल नहीं है, जो चाइनीज़ के जो वर्कर्स हैं उनके ऊपर जो अटैक है वो देखने के लिए मिला। हांगकांग के अंदर में आप देखिए कि वेबसाइट बैन के रिगार्डिंग में प्रोटेस्ट है, एग्जाम के पर्पज से नहीं इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आप देखिए कि प्रो पैलेस्टीनियन जो सपोर्टर्स हैं उनको बेसिकली पुलिस के द्वारा यहाँ पे अरेस्ट किया गया था। उसी के रिगार्डिंग में जो यूनिवर्सिटीज़ के अंदर में पैलेस्टीनियन का जो प्रो का जो आपको जो कुछ, अ, प्रोटेस्ट है वो देखने के लिए मिलता है वर्ल्ड के डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ के अंदर में। यूएस के द्वारा स्टूडेंट्स यहाँ पे जो शिपमेंट्स हैं जो इसराइल को उसके द्वारा सप्लाई किए जाने थे उनको होल्ड किया गया है, जब से उनके द्वारा रफ़ा के अंदर में जो अटैक है वो किया गया, कंसर्न्स देखने के लिए मिले हैं। Student this is all the information related to the today's newspaper. यहाँ पे भी आप देखिए कि जो ट्रूस का जो सिचुएशन है, इजराइल और हमास का जो ट्रूस का जो सिचुएशन है उसी के रिगार्डिंग में डिस्कस किया गया है। तो ये आज का newspaper का इन्फॉर्मेशन था, आप इसको रीड कीजिए, रिवाइज कीजिए, जो भी इन्फॉर्मेशन आपको मिला हो उसको नोट डाउन कीजिए और आप देखिए कि newspaper का जो डिस्कशन है उसके अंदर अच्छे से पार्टिसिपेट किया कीजिए। आप जब तक newspaper को अच्छे से यूटिलाइज नहीं करोगे तो आपके एग्जाम का जो परफॉर्मेंस है वो भी इम्पैक्ट होगा। 2025 के लिए अगर आप प्रिपेयर कर रहे हो तो आपको newspaper है उसको काफ़ी अच्छे से प्रिपेयर करना चाहिए। Thank you students, thank you very much.